हेलो गाइस, मैं Aditya Dayal, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dayal classes में। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, आज हम लोग exercise 5.2 का introduction पार्ट देखेंगे और ये VIDEO भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और इस VIDEO से आपको सारा कॉन्सेप्ट, सारा बेसिक कॉन्सेप्ट सब कुछ समझ में आ जाएगा जो जो exercise 5.2 के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है गाइस, सो अगर चैनल पे नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो क्योंकि VIDEO बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है गाइस। ठीक है, अगर आपने मेरा पिछला VIDEO exercise 5.1 का सॉल्यूशंस और introduction पार्ट नहीं देखा है सो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन पे दे दूंगा। ठीक है गाइस, सो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है exercise 5। ठीक है गाइस, तो इस exercise 5.2 का आज हम लोग introduction पार्ट पढ़ने वाले हैं। ठीक है गाइस, सो इस एक्सरसाइज में हम लोग nth term of an AP के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में? Nth term of an AP, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे गाइस। ठीक है, nth term of an AP के बारे में। उससे पहले गाइस कुछ चीज समझ लो कि nth term of an AP क्या होता है, उसको एक बार अच्छे से समझो किसी एक एग्जांपल से। जैसे मान लो यहां पे मैंने लिखा 2 4 6 8 10 12 डॉट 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 डॉट। ठीक है गाइस, अब समझना कि मान लो ये मेरा लिस्ट ऑफ नंबर्स दिया हुआ है। ठीक है, ये मान लो मेरा पहला टर्म, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और ये छठा गाइस। ठीक है, सो ये मेरा छह टर्म है। मान लो, मान लो अगर आपको किसी ने पूछा, अच्छा भाई मेरे को एक चीज बता कि पहला टर्म तो 2 है, दूसरा 4, तीसरा 6, ऐसे ही। अब मान लो आपको किसी ने बोला कि भाई 10वां टर्म क्या होगा मेरे को जरा ये बताओ। सो तुम क्या बोलोगे कि सर यहां पे देखो, यहां पे 2 है, यहां पे 4 है, मतलब ये 4 कैसे आया, मतलब पक्का इसमें 2 का एडिशन हुआ होगा तब ये 4 आया। फिर ऐसे ही इसमें 2 का एडिशन तो 6, फिर 2 का 8, 2 का 10, 2 का 12। ठीक है, सो छठवां टर्म मतलब छठे जगह पे क्या लिखा हुआ है 12, फिर और प्लस 2 करेंगे तो आ जाएगा 14, सातवां, फिर और 2 ऐड करेंगे तो 16, मतलब सातवां आठवां, फिर और 2 ऐड करेंगे तो 18, 7 8 9 और आ जाएगा ये 10वां। क्या आ जाएगा गाइस? 20। क्या आ जाएगा? 20। हम क्या किए, दो दो नंबर का हम देखे ऐड कर रहे हैं तो भाई छठा तक 12 है, फिर 2 ऐड करेंगे तो 14, ये हो जाएगा ए सेवन, ये हो जाएगा ए एट, ये हो जाएगा ए नाइन और ये हो जाएगा 20। क्या हो जाएगा मेरा ए टेन। ठीक है गाइस, अब मान लो आपको किसी ने बोला कि भाई तुम इसी सीरीज में ए टेन तो तुमने बता दिया कि 20 आएगा, अब मान लो किसी ने बोला कि भाई ए पंद्रह बताओ, सो तुम बोलोगे कि सर हम लोग ने यहां पे तो दस तक यहां पे आ गया मेरा बीस, तो फिर प्लस टू करेंगे तो ट्वेंटी टू होगा, फिर प्लस टू करेंगे, प्लस टू करेंगे, तो ऐसे कब तक करते रह जाओगे, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। अब किसी ने तुमको बोला कि भाई ये पच्चीस निकालो, तो तुम बोलोगे सर पंद्रह निकल गया तो फिर प्लस टू प्लस टू करेंगे, हैं, तो ऐसे नहीं होता है, ठीक है। ऐसे करोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो इसी का एक बहुत शॉर्ट ट्रिक है, वो क्या है गाइस कि अगर किसी ने बोला कि भाई मेरे को ए पच्चीसवां टर्म निकाल के दिखाओ, तो उसके लिए हम लोग nth term of an AP का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। उसमें क्या होता है अच्छे से समझना कि जैसे मान लो कि यहां पे आपका फर्स्ट टर्म होता है ए, फर्स्ट टर्म होता है ए, कॉमन डिफरेंस होता है डी, ठीक है गाइस, कॉमन डिफरेंस होता है डी, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है गाइस, अच्छे से समझना, A N is equal to A plus N minus one into D, A N plus A plus N minus one into D, जहां पे डी क्या होता है मेरा कॉमन डिफरेंस, और मेरा ए क्या होता है फर्स्ट टर्म, और ये एन क्या होता है मेरा order of term, where N is equal to order of term, where N is order of term, where N is order of term. अब इसको अच्छे से समझते हैं कि सर आपने जैसे बोला था कि भाई अगर मेरा ए दस मेरा आ गया बीस, कैसे आया था, प्लस टू प्लस टू करते गए। अगर किसी ने बोल दिया ए पंद्रह तो आप ऐसे ही प्लस टू प्लस टू करके भी आंसर आ जाएगा, पर लेट आएगा और टाइम टेकिंग आएगा। अब तुरंत निकालना है कि भाई एकदम तुरंत से बता दो, तो ए पंद्रह मतलब क्या हुआ कि पंद्रहवां जगह पे क्या नंबर आएगा, मतलब पंद्रह पोजीशन पे क्या नंबर आएगा। वैसे ए ट्वेंटी फाइव मतलब पच्चीसवां जगह पे क्या नंबर आएगा, ठीक है। सो अब इसका डायरेक्ट तरीका क्या होता है गाइस कि यहां पे ये ट्वेंटी फाइव क्या है, ऑर्डर ऑफ टर्म है, कि मेरा पच्चीसवां जगह पे बताना है क्या होगा। तो उसका फॉर्मूला आप डायरेक्ट ए ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D. यहां पे ए क्या है गाइस मेरा फर्स्ट टर्म, तो इस सीरीज का फर्स्ट टर्म है टू, एन यहां पे क्या है ट्वेंटी फाइव, ऑर्डर ऑफ टर्म तो ट्वेंटी फाइव माइनस वन, और डी क्या है, डी कैसे निकालते हैं गाइस, बाद वाला माइनस पहले वाला, बाद माइनस पहले, बाद माइनस पहले, तो फोर माइनस टू क्या आया टू, कोई दिक्कत। So two plus twenty four into two, so two plus forty eight, और आंसर क्या आया फिफ्टी। मतलब पच्चीसवां जगह पे मेरा क्या आएगा गाइस पचास, मतलब पच्चीसवां टर्म पे मेरा क्या लिखाएगा गाइस पचास, पचास नंबर। कोई दिक्कत यहां तक समझ में आ रहा है? अब हम लोग पढ़ते हैं थोड़ा सा आगे का कॉन्सेप्ट गाइस, ठीक है।
सो गाइज यहां पे अगर कोई ये पूछे कि nth term का एकदम इजी मीनिंग बताओ, तो क्या बोल सकते हो कि उस जगह पे क्या नंबर आएगा वो मेरे को nth term of an AP बताता है। क्या बताता है कि उस जगह पे क्या नंबर आएगा ये मेरे को nth term of an AP बताता है। अब हम लोग सीखते हैं गाइस कि आखिरकार ये फॉर्मूला आया कैसे। क्या है formula? A n is equal to A plus n minus one into D. आखिरकार ये फॉर्मूला सर आया कैसे? अगर मान लो कि ये मेरा लिस्ट ऑफ नंबर दिया हुआ है, ये वाला प्रूफ आपका उतना जरूरी नहीं है पर नॉलेज के लिए बता रहा हूं जिससे और चीजें क्लियर हो जाए। मान लो ये मेरा लिस्ट ऑफ नंबर दिया हुआ है और हम लोग जानते हैं general form of an AP क्या होता है, A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, ऐसा चलते ही जाता है। अगर आपको नहीं पता है कि ये general form of an AP कैसे आया तो वो मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था ऑफ arithmetic progression, वहां पे आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए, ठीक है। तो गाइस जैसे मान लो फर्स्ट टर्म को हम लोग ए वन भी लिख सकते हैं तो ए, ठीक है। ए टू को क्या लिखते हैं guys, A plus D. A three को क्या लिखते हैं guys, A plus two D. General form of an AP, इसको ढक दो अभी, ठीक है। फिर ए फोर क्या है, ए प्लस थ्री डी, और ए फाइव क्या है, फिफ्थ टर्म को ए प्लस फोर डी लिखते हैं, जनरल फॉर्म ऑफ एन AP आपको पता है। अगर जरा इसको गौर से देखो गाइस, ये क्या है, ए प्लस फोर डी। क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं गाइस, समझना, क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, A, A plus five into one into D, मतलब भाई five minus one into D. अब जब हमको ए फोर लिखना है तो वो क्या था, A plus three D, fourth term A plus three D होता है। अगर जरा इसको गौर से देखो, ए का ए ही रह गया और थ्री को क्या लिखे, four minus one into D. अब जब इसको देखो थर्ड टर्म क्या होता था, ए प्लस टू डी। अब जरा इसको गौर करो, A plus three minus one into D. अब जरा सेकेंड टर्म देखो क्या होता था, ए प्लस डी, और वो क्या था, A plus two minus one into D. अब जैसे फर्स्ट टर्म क्या है मेरा, ए, तो A plus one minus one into D. जो नंबर यहां है, जो मेरा ऑर्डर ऑफ टर्म यहां है, वही चीज हम यहां लिख रहे हैं। जो मेरा ऑर्डर ऑफ टर्म यहां है वो हम यहां लिख रहे हैं, जो यहां है वो यहां लिख रहे हैं, जो यहां है वो यहां लिख रहे हैं। मतलब सब में किससे माइनस हो रहा है, माइनस वन, और जो ऑर्डर यहां है वो यहां आ जा रहा है। तो ऐसे ही मेरा जब ए एन है तो यहां है एन, तो आगे आ जाएगा एन, और माइनस हो रहा है वन हर जगह, तो यहां भी माइनस वन होगा हर जगह। तो इसलिए ये फॉर्मूला यहां से आया, A plus N minus one into D. ठीक है गाइस, तो अब आपको एकदम क्लियर हो गया कि भाई आखिरकार मेरा ये वाला फॉर्मूला कैसे आया। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। सो गाइस अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि सर हम लोग ने nth फॉर्मूला तो पढ़ लिया कि nth term of an AP का फॉर्मूला ये होता है a plus n minus one into d. अब इसका कॉन्सेप्ट कहां कहां यूज होता है अगर मेरे को ये पता चल जाए तो मेरे को तुरंत मेरे दिमाग में क्लिक करेगा, अच्छा भाई ये वाला कॉन्सेप्ट यहां लगेगा, बस कहां कहां लगेगा वो आप अभी पढ़ लो, फिर उसके बाद में एक एक करके एग्जाम्पल से सब कुछ समझाऊंगा तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है गाइस, सो ये फॉर्मूला जनरली तीन जगह लगता है। मैंने बोला जनरली मतलब ज्यादातर ये तीन जगह लगता है। सबसे पहला to find out any term of an AP, मतलब उस जगह पे क्या नंबर होगा वो हम लोग को nth फॉर्मूला बताता है। अगर मेरे को फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस दिया रहे तो पहला यूज इसका ये हो गया। अब दूसरा यूज क्या होता है गाइस कि आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालना है कि भाई उसमें कितना नंबर है। नंबर ऑफ टर्म्स मतलब भाई कितना लिस्ट ऑफ नंबर है, कितना नंबर है। अगर आपको आखिरी टर्म मतलब आखिरी जगह पे क्या होगा वो दिया है और फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस दिया है तब, और वहां पे हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे कैसे A M is equal to A plus M minus one into D. अभी मैं आगे बताऊंगा, इसलिए वीडियो लास्ट तक देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। और तीसरा जो यूज होता है guys, to find out order of term, to find out order of term कि भाई ऑर्डर ऑफ टर्म क्या था, एन। ऑर्डर ऑफ टर्म क्या था गाइस, एन। ये एन निकालने के भी काम आता है क्या, एन टर्म का फॉर्मूला। अब देखते हैं पहले वाले यूज का एक एग्जाम्पल। मान लो गाइस कि ये मेरा दिया हुआ है लिस्ट ऑफ एन एपी, ये मेरा क्या बोल दिया है कि ये मेरा लिस्ट ऑफ एन नंबर किसमें है, एपी में बोल दिया है कि भाई ये एपी में है। अब मेरे को क्या बोल रहा है कि आपको ये बताना है कि आपका 25वां टर्म क्या होगा, ए ट्वेंटी फाइव, मतलब कि भाई 25वां जगह पे आप क्या लिखिएगा। इसका पहला यूज यही था, आप लोग अच्छे से देखो क्या था guys, to find out any term of an AP, मतलब उस जगह पे क्या होगा ये हमको बताना था। सो ये रहा उसका पहला एग्जाम्पल, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। मान लो ये मेरा लिस्ट ऑफ नंबर दिया हुआ है 2 4 6 8 10 और बोल दिया है कि एपी में है, बोला 25वां जगह पे क्या होगा तुम मेरे को ये बताओ। तो, तो यहां पे गाइस देखो सब कुछ समझ में आ जाएगा। उसके लिए मैंने क्या बोला था, आपको फर्स्ट टर्म दिया हुआ है 2, कॉमन डिफरेंस क्या होता है, बाद वाला माइनस पहले वाला, 4 माइनस 2 आया 2। अब इस जगह पे 25वां जगह पे क्या होगा, यहां पे कॉन्सेप्ट लगेगा nth टर्म। क्या कॉन्सेप्ट लगेगा, nth टर्म। क्या था, A N is equal to A plus N minus one into D. और यहां पे मैंने बोला था कि ये 25 क्या है, ऑर्डर ऑफ टर्म है, तो यहां 25 ए के नीचे 25, तो यहां भी ए के नीचे क्या आ जाएगा 25। तो फर्स्ट टर्म मेरा दिया था 2, एन दिया था मेरा 25 माइनस 1 और डी क्या है 2, कोई भी दिक्कत। सो 2 प्लस 24 इंटू 2, सो ये क्या हो जाएगा 2 प्लस 8 48 और 2 50। कोई भी दिक्कत गाइस, एकदम समझ में आ रहा है? तो इसका पहला यूज आपको अच्छे से समझ में आ गया कि उस जगह पे क्या नंबर होगा, वो चीज हम लोग nth term वाले फॉर्मूले से पता करते हैं। अब आते हैं इसके सेकंड यूज पे और उसका एग्जाम्पल पे। सो गाइस, जैसे मान लो यहां पे मेरा लिस्ट ऑफ नंबर्स दिया हुआ है, क्या है 2, 5, 8, 11, 14, 17 और डॉट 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 करके 74 दिया हुआ है। अब यहां पे आपको क्या बोला है, यहां पे आपको बोला है कि आप नंबर ऑफ टर्म्स बताइए। यहां पे आपको क्या बोला है कि आप क्वेश्चन में नंबर ऑफ टर्म्स बताइए। वो कैसे बताएंगे गाइस, अच्छे से समझना। सो, मैंने क्या बोला कि ये मेरा पहला टर्म, ये मेरा दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, डॉट डॉट डॉट। और यहां पे देखो डॉट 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 बोलने का मतलब क्या, बीच में कुछ और नंबर होगा, और 74 मतलब ये लास्ट नंबर है। क्या इसके बाद डॉट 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 है? अगर इसके बाद डॉट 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 रहता तो मैं क्या समझता कि ये 74 बीच में कहीं आ रहा है, पर इसके आगे डॉट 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 नहीं है, तो मैं ये समझूंगा कि भाई मेरा ये 74 सबसे आखिरी में है, मतलब 74 नंबर सबसे लास्ट में है। अब यहां पे आप एक चीज समझ रहे होंगे कि 74 क्या है, सबसे लास्ट में है। तो मैं क्या बताऊंगा, मान लो कि यहां पे 1 2 3 4 5 6 7 डॉट डॉट दे दिया है, मतलब यहां पे कितने नंबर है मेरे को नहीं पता है भाई, कितना चीज है हमको नहीं पता है। सो मैंने क्या मान लिया, let M be number of terms, let M be total number of terms. ठीक है गाइस, अब इसको अच्छे से समझना कि आगे का बात क्या है। मैंने क्या बोला कि भाई 74 ऐसे ही पता चल रहा है कि क्या है सबसे लास्ट में, क्योंकि आगे कोई डॉट डॉट नहीं है। ठीक है, so L is equal to हो गया। और हाँ एक चीज और, अब आप एक चीज और समझना कि 74 मेरा लास्ट टर्म है। ठीक है, सो ये मेरे को पता चल गया कि सबसे आखिरी में 74 लिखा हुआ है। अब मैंने बोला कि यहां पे m number of terms है, मतलब मेरे को नहीं पता है, तो मैंने क्या बोल दिया कि भाई यहां पे m number of terms है, तो ये क्या है, सबसे आखिरी जगह है, तो ये क्या हो गया मेरा am term. am, am मैंने क्यों बोला कि भाई यहां पे m number of terms था इसलिए मैंने am बोला। am बोलने का मतलब कि भाई ये कौन से जगह पे है मेरे को ये निकालना है। am मतलब क्या हो सकता है, कोई भी जगह। अब मेरे को ये जगह निकालना है और ये जगह कैसे पता चलेगा मेरे को am से, और ये है कहां पे, आखिर में है, तो ये मेरा L किसके बराबर हो गया, am के। कोई दिक्कत भाई, 74 मेरा लास्ट में हमको समझ में आ रहा है, तो ये मेरा L हो जाएगा। और इसका जगह बताना है कि ये कौन सा टर्म है, ठीक है, कौन सा टर्म है, तो ये क्या हो जाएगा AM। AM मेरे को हमेशा से क्या बताता था कि ये कौन सा टर्म है, ठीक है, कौन सा, ठीक है, तो L is equal to AM हो गया। कोई भी दिक्कत? अब यहां पे मैंने क्या डाल दिया, L is equal to A plus m minus one into D. अब आपके मन में यह बात आ रहा होगा कि सर आखिरकार ये फॉर्मूला कहां से आया? कुछ नहीं आया गाइस, आप लोग ने पीछे ये पढ़ा था, क्या था, A N is equal to A plus M minus one into D. A N is equal to A plus N minus one into D. भाई यहां पे एन था तो यहां पे एन आ गया, कोई दिक्कत? वैसे ही यहां पे भाई एम है, जो चीज सबस्क्रिप्ट में नीचे रहता है वो सबसे आगे आ जाता है, कोई दिक्कत? सो भाई A plus M minus one into D लिख दिया मैंने। सो यहां पे लास्ट टर्म क्या है, मतलब आखिरी जगह पे क्या है, 74। सो ये हो गया आपका लास्ट टर्म का फॉर्मूला। अब मेरे को इसको अप्लाई करना है और बताना है कि भाई नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, मतलब मेरे को एम का क्या चाहिए, वैल्यू चाहिए गाइस। तो आप समझना कि अब मैं यहां पे ये फॉर्मूला लगाऊंगा, L is equal to A plus M minus one into D. यहां पे एल क्या है गाइस मेरा लास्ट, सो 74 ए हो गया फर्स्ट टर्म, एम हो गया मेरा निकालना है मेरे को एम माइनस वन, और डी क्या हो गया 3। कोई भी दिक्कत? इसको सबसे पहले उधर किए तो आया 72 m minus one into three. कोई भी दिक्कत यहां तक समझ में आ रहा है आपको? फिर उसके बाद ये 3 मल्टीप्लाई में है, उधर जाके डिवाइड में आ जाएगा, 72 by three is equal to M minus one. अब ये इससे हो जाएगा डिवाइड, 3 टू जा सिक्स फोर, कोई दिक्कत? 24 is equal to M minus one, मेरे को एम चाहिए तो इधर आके ये प्लस हो जाएगा, 24 plus one is equal to M, so 25 is equal to M. So यहां पे कितना नंबर है गाइस, 25। यहां पे कितना नंबर है, 25। ठीक है, कोई भी दिक्कत? सो यहां पे नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, 25। सो मेरे को सेकंड यूज भी पता चल गया कि मेरे को ए एन वाला फॉर्मूला ही मैंने लगाया है यहाँ पे। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है कैसे लगाया, सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया। अगर कोई भी दिक्कत हो सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलना गाइस। ठीक है, सो अब हम लोग आते हैं इसके थर्ड यूज पे। सो गाइस ये रहा हमारा थर्ड क्वेश्चन। ठीक है गाइस, तो ये रहा हमारा थर्ड यूज। मान लो यहाँ पे मेरे को क्वेश्चन दिया हुआ है कि भाई ये मेरे पास लिस्ट ऑफ नंबर है जो एपी में है। अब इसका तीसरा यूज क्या था, to find out order of any term. मान लो अगर आपने, आपको किसी ने क्वेश्चन ने पूछा कि भाई बताओ कि जो 20 नंबर है इसका जगह क्या होगा। मान लो किसी ने बोला कि भाई ये जो 20 नंबर है ये कौन से जगह पे आएगा, इसका ऑर्डर ऑफ टर्म क्या होगा, ये कौन से जगह पे आएगा। मतलब मेरे को क्या निकालना है कि भाई इसका ये कौन से जगह पे आएगा, तो ये कौन से जगह पे आएगा वो क्या बताता है मेरा ए एन। तो ए एन बराबर हो गया मेरा 20। कोई भी दिक्कत कि भाई ये कौन से जगह पे आएगा, हम उसको मान लिए 20। ठीक है, कोई दिक्कत? यहां पे हम लोग लिख देंगे कि let nth term be 20, let nth term be 20। हम लोग यहाँ पे nth term भी 20 क्यों माने हैं? क्योंकि हमको ये बताना है कि ये कौन से जगह पे आएगा। और an मैंने बहुत स्टार्टिंग वाले लेक्चर में बताया था कि ये मेरे को ये इंडिकेट करता है कि उस जगह पे क्या लिखा हुआ है। मान लो कि उस जगह पे 20 लिखा हुआ है, मान लो कि उस जगह पे 20 लिखा हुआ है, तो आपको n निकालना है, तो an का फॉर्मूला लगा देंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, a plus n minus one into d is equal to बीस हो गया, a का वैल्यू हो गया दो, इसके जगह n हमको निकालना है, d हो गया तीन, इज इक्वल टू ट्वेंटी। कोई दिक्कत? यहाँ पे n minus one into three, twenty minus two क्या हो गया मेरा एटीन, कोई भी दिक्कत? यहाँ पे n minus one और ये मल्टीप्लाई में है, उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड में, ठीक है। So n minus one is equal to six, कोई दिक्कत? अब इसके बाद का कहानी देखो, n minus one is equal to six, तो यहां पे क्या हो जाएगा n is equal to seven, मतलब ए सेवन पे वैल्यू क्या आएगा ट्वेंटी, मतलब सातवां जगह पे मेरा क्या आ जाएगा गाइस ट्वेंटी। मतलब ये मेरा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांचवा, छठा, सातवां, सातवां जगह पे क्या आएगा बीस, तो ये क्या आएगा मेरा ए सेवन, सातवां जगह पे क्या आया बीस। सर आप ये आंसर सही निकालें कि गलत, एक बार ऐसी भी चेक कर लो गाइस। दो के बाद पांच आ रहा है, मतलब क्या ऐड हुआ होगा तीन, two plus three five, five plus three eight, eight plus three eleven, eleven plus three fourteen, fourteen plus three seventeen, seventeen plus two twenty. तो ये सातवां जगह पे क्या आ रहा है मेरा ट्वेंटी। आप ऐसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी, पर ऐसे करेंगे और अगर कोई बड़ा जगह बड़ा नंबर दे दिया तो दिक्कत हो जाएगी, पर शॉर्ट ट्रिक क्या है ये, ठीक है गाइस, अब समझ में आ रहा है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। मान लो गाइस अब हमारे पास आया क्वेश्चन कि भाई ये मेरा एपी है, ये मेरा लिस्ट ऑफ नंबर है जो एपी में है, मेरे को बता दिया है। ये मेरा पहला टर्म मेरे को पता है कि इसको हम लोग पहला टर्म बोलते हैं, इसको दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, चौथा टर्म। अब मेरे को बोल रहा है कि भाई बताओ दसवां जगह पे क्या होगा, मतलब दसवां टर्म पे क्या होगा, मतलब ए टेन पे मेरा वैल्यू पूछ रहा है। दसवां जगह पे क्या होगा, मतलब ए टेन के जगह मेरा वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है, कि मेरा दसवां जगह पे क्या होगा। सो मेरे का तो मेरे को कोई भी टर्म अगर निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या है, यहां पे अगर मेरे को ए टेन निकालना है तो उसका क्या होगा, ए प्लस एन के जगह यहां पे क्या है टेन, तो मैं दे दूंगा ten minus one into D. कोई भी दिक्कत? सो ए क्या है मेरा first term two, ten plus ten minus one nine, और डी क्या है मेरा फोर। कोई भी दिक्कत? So two plus nine into four thirty six, तो क्या आ जाएगा गाइस थर्टी एट। मतलब दसवां जगह पे मेरा कौन सा नंबर आएगा थर्टी एट। आपको समझ में आ रहा है गाइस? सो अब बनाते हैं कुछ और क्वेश्चंस। अब गाइस ये रहा और एक क्वेश्चन, क्या है वो कि which term of an AP 21, 18, 15, dot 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 is minus eighty one. Which term, मतलब ये मेरा एक लिस्ट ऑफ नंबर दिया हुआ एपी, बोला कौन सा जगह पे माइनस एटी वन आएगा।
कौन सा जगह पे माइनस एटी वन आएगा? तो हम लोग जानते हैं जब भी कौन सा जगह बात चलता है तो हम लोग वहां पे क्या दिमाग में मेरे चलता है कि भाई ए एन, ए एन मेरे को क्या बताता है कि उस जगह पे क्या नंबर होगा। ए एन मेरे को यह बताता है कि भाई ये कोई भी नंबर हो सकता है, कोई भी जगह। ए एन क्या बताता है? एनथ टर्म, कोई भी जगह। एनथ टर्म मतलब कोई भी जगह। एनथ, ए एन क्या बताता है? कोई भी जगह। तो मान लो भाई कि माइनस एटी वन किसी भी जगह पे है, तो किसी भी जगह पे क्या बोल दिया हम? A N. So A N मेरा किसी भी जगह है, किसी भी जगह क्या है मेरा? माइनस एटी वन। तो A N is equal to minus eighty one और ए एन का मैंने फॉर्मूला लगा दिया A plus N minus one into D और माइनस एटी वन, जहां पे ए था मेरा फर्स्ट टर्म ट्वेंटी वन, डी था मेरा बाद माइनस पहले एटीन माइनस ट्वेंटी वन आया माइनस थ्री। सो मैंने सॉल्व किया twenty one plus N minus one into minus three is equal to minus eighty one, N minus one minus three, ये प्लस था इधर आके minus N minus one into minus three, तो ये आया माइनस हंड्रेड टू। फिर एन माइनस वन ये मल्टीप्लाई में था, इधर आके डिवाइड, माइनस माइनस कट गया थर्टी फोर, तो एन का वैल्यू क्या आया थर्टी फाइव। मतलब मेरे को ये समझ में आया कि भाई पैंतीसवां जगह पे मेरा माइनस एट्टी वन आएगा। यहां पे n is equal to thirty five आया, यहां पे n is equal to क्या आया थर्टी फाइव। तो मेरे को क्या समझ में आया कि भाई मेरा पैंतीसवां जगह पे क्या आएगा माइनस एट्टी वन। ठीक है गाइस, ये मेरे को समझ में आ रहा है। अब आगे का क्वेश्चन क्या बोलता है वो समझना। Also is any term zero, क्या कोई टर्म जीरो है, मतलब क्या किसी जगह पे जीरो आ रहा है। मैंने क्या बोला, also is any term zero, मतलब क्या किसी जगह पे जीरो आ रहा है। तो किसी जगह पे सुनते ही मेरे दिमाग में क्या क्लिक किया कि भाई जब मैंने यहां पे एन एक बार यूज कर चुका हूं तो मैं इसी क्वेश्चन में इसको पी मान लेता हूं कि मान लो कि किसी भी जगह पे वो पी है, कि एपी किसी भी जगह पे मान लो जीरो आ रहा है, तो मैंने पी ले लिया, एन क्यों नहीं लिया, क्योंकि मैंने एक बार एन यूज कर लिया है। अगर दूसरा क्वेश्चन रहता तब मैं एन यूज कर लेता, एक ही क्वेश्चन है इसलिए मैं फिर से एन नहीं लिख रहा हूं। मान लो कि किसी भी जगह पे मेरा जीरो आया, किसी भी जगह को हम लोग एपी लिखते हैं, यहां पे हम लोग एन क्यों नहीं लेके क्योंकि एन यूज कर चुके हैं, तो एपी। सो क्या आ जाएगा A plus P minus one into D बराबर जीरो, क्योंकि यहां पे जब मेरा एन रहता था तो यहां पे एन आता था, यहां पे पी है तो यहां पे पी आएगा, कोई भी दिक्कत। सो अब मेरा फर्स्ट टर्म क्या था गाइस, यहां पे twenty one plus P minus one और डी क्या था minus three is equal to zero. So ये क्या हो जाएगा P minus one into minus three is equal to minus twenty one. So P minus one ये डिवाइड में माइनस थ्री माइनस माइनस कटा, ये क्या आया सेवन, कोई दिक्कत? सो यहां पे आप समझना guys, p minus one is equal to seven, so p का वैल्यू क्या आया सेवन प्लस वन, तो क्या आया p का वैल्यू एट। ठीक है गाइस, तो ये आपको एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है कि मेरा आठवां जगह पे क्या आएगा, मेरा जीरो आएगा। ठीक है, कोई भी दिक्कत, एकदम समझ में आ रहा है। अब बनाते हैं कुछ और सवाल। सो गाइस अब हम लोग बनाते हैं एक और क्वेश्चन, वो क्या है, ये वाला क्वेश्चन से आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। वो क्या है, check whether 301 is a term of the list numbers 5, 11, 17, 23 dot dot 301। इसका ये बोलने का मतलब है कि क्या 301 जो नंबर है वो क्या मेरा कोई टर्म में आता है, मतलब क्या ये लिस्ट ऑफ नंबर में किसी जगह पे क्या मेरा 301 आता है, आपको ये बताना है। सो गाइज अगर ये 5, 11, 17, 23 ऐसे लिखा है तो ये मेरा पहला टर्म, ये दूसरा टर्म, ये तीसरा, ये चौथा। अब मेरे को ये नहीं पता है कि भाई ये मेरा 301 किस जगह पे आ रहा है, ये 301 किस जगह पे आ रहा है। तो किस जगह पे हम लोग जानते हैं गाइस उसको क्या बोलते हैं, किस पोजीशन, किस जगह पे हम लोग क्या बोलते हैं, ए एन। ए एन मतलब क्या होता है कि उस जगह पे क्या होगा वो हमको कौन बताता है, ए एन। तो मान लो कि ए एन जगह पे मेरा 301 है, हमको वो जगह निकालना है, तो हम क्या करेंगे कि हम मान लेते हैं कि भाई मेरा ए एन मतलब उस जगह पे 301 है। अब वो कौन सा जगह है वो पता करेंगे कैसे। लेकिन गाइस एक चीज और समझो पहले कि यहां पे मेरा ये लिस्ट ऑफ नंबर तो दिया हुआ है, पर यहां पे ए एन वाला फॉर्मूला लगाने से पहले और वो एपी वाला फॉर्मूला है, आपको वो लगाने से पहले ये तो बताना पड़ेगा कि भाई ये जो मेरा नंबर दिया हुआ है ये एपी में है। तो किसी भी सीक्वेंस या लिस्ट ऑफ नंबर को एपी में बताने के लिए हम लोग क्या करते थे, बाद वाला माइनस पहले वाला, बाद वाला माइनस पहले वाला, बाद वाला माइनस पहले वाला। अगर उसका डिफरेंस सब्ट्रैक्ट करके अगर एक जैसा आ रहा है तो हम लोग बोल देते थे कि मेरा लिस्ट ऑफ नंबर एपी में है। तो हम लोग यहां पे भी वही किए हैं, d is equal to A two minus A one, A three minus A two, A four minus A three. तो आंसर क्या है मेरा गाइस, सिक्स। कॉमन आया तो हम लोग बोल सकते हैं कि मेरा लिस्ट ऑफ नंबर किसमें है, एपी में है। अब मेरे को बताना है कि जो 301 नंबर है वो किस जगह पे आएगा। तो किस जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, ए एन। तो मेरा ए एन हो गया 301, 301 के बराबर। अब ए एन के जगह हम उसका फॉर्मूला लगा दिए, a plus n minus one into d is equal to 301। So a मेरा फर्स्ट टर्म है तो हो जाएगा मेरा 5, n minus one, d है मेरा 11 minus five six, three hundred one, n minus one into six, plus था इधर आके minus, n minus one into six, two ninety six, n minus one, ये मल्टीप्लाई में है सिक्स, इधर आके divide two ninety six by six, जब इसको काटे तो आया one forty eight by three. कोई भी दिक्कत guys? So n minus one is equal to one forty eight by three. फिर ये माइनस था इधर आके प्लस, तो n is equal to one forty eight by three plus one, तो यहाँ पे मैंने एलसीएम लिया, आंसर क्या है 151 बाई थ्री और वैल्यू क्या है 5.3। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है गाइस, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है और ट्रिकी क्वेश्चन है और कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है कि यहाँ पे मेरा n का वैल्यू आ रहा है 5.3। कभी आपने ये सुना है कि भाई ये मेरा पहला टर्म है, ये मेरा दूसरा टर्म है, ये तीसरा का टर्म है? कभी 3.5 टर्म सुना है? कभी 4.5 टर्म सुना है? हाँ, ऐसा तो कभी नहीं सुना होगा। इसीलिए टर्म कभी भी पॉइंट में नहीं होता है, कभी भी मेरा टर्म मतलब ऑर्डर ऑफ टर्म पॉइंट में नहीं होता है या फिर फ्रैक्शन में नहीं होता है। ठीक है गाइस, सो आपको जो चीज याद रखना है, अच्छा सर ये वाला चीज मेरे को समझ में नहीं आया, जैसे और कुछ एग्जांपल ले लो, जैसे हम लोग बोलते हैं भाई एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी, चार आदमी। कभी आपने ये सुना है कि भाई 4.25 आदमी क्रिकेट खेल रहा है? ये तो हंसने वाला बात हो गया। इसीलिए कभी आपने ये सुना है कि 5.35 आदमी क्रिकेट खेल रहा है या टीवी देख रहा है या गेम खेल रहा है? हमेशा क्या होता है, पूरा पूरी नंबर कि भाई पांच आदमी खेल रहा है, दस आदमी खेल रहा है, बारह आदमी खेल रहा है। ठीक वैसे ही भाई ये पहला जगह पे पांच होगा, दूसरा जगह पे ग्यारह होगा। कभी भी ऐसा नहीं होता है कि भाई 5.3 जगह पे 301 आएगा, ऐसा कभी भी नहीं होता है। ये गाइस हंसने वाला बात हो गया। ठीक है, सो यहां पे ऐसा कोई भी टर्म नहीं है जहां पे मेरा 301 आएगा। तो इसीलिए as we do not have any positive integral value of n, यहां पे इंटीग्रल आना चाहिए, मतलब पूरा पूरी नंबर आना चाहिए जो मेरा नहीं आ रहा है। ठीक है गाइस, सो आपको अब n के बारे में क्या-क्या चीज याद रखना है वो आप अच्छे से समझ ले गाइस और दिमाग में फिट कर ले। सबसे पहला चीज कि मेरा n, जो मेरा n है वो कभी भी नेगेटिव नहीं आता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, कभी भी फ्रैक्शन में नहीं आता है, समझ में आ रहा है गाइस। और तीसरा पॉइंट, कभी भी डेसिमल में नहीं आता है, कोई भी दिक्कत। और चौथा पॉइंट कि कभी भी जीरो नहीं आता है। ये आपको चार पॉइंट एकदम अपने दिमाग में फिट कर लेना है गाइस। ठीक है, सो गाइस हम लोग को तो ये पता चला कि भाई n नेगेटिव नहीं होगा, फ्रैक्शन नहीं होगा, डेसिमल नहीं होगा और जीरो नहीं होगा। अगर इसको एक ही वर्ड में अगर हम बोले कि भाई मेरा, अच्छा जब मेरा n ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो n मेरा होगा क्या? सो आपको याद क्या रखना है कि n हमेशा, n हमेशा नेचुरल नंबर होगा, n हमेशा नेचुरल नंबर होगा। आखिरकार ये नेचुरल नंबर बोलने का मतलब क्या? One two three four five six counting number होगा। सो अब आपको समझ में आ गया कि एन ना ही नेगेटिव, ना ही फ्रैक्शन, ना ही डेसिमल, ना ही जीरो, तो एन होगा क्या? हमेशा नेचुरल नंबर होगा। ठीक है गाइस, सो इसी के साथ हमारा introduction पार्ट हुआ फिनिश। और अगर आपको किसी भी चीज में कोई भी डाउट हो सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलना गाइस। और अगर चैनल पे नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर दो और जितना ज्यादा हो सके शेयर कर दो guys. Thank you for watching my video guys. Bye bye, see you all, take care, stay home, stay safe.